नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन DSSSB PGT 2020 इतिहास और चैप्टर का नाम है दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश, भाग 23 है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 1 है इसमें, भारत में दास राजवंश की स्थापना किसने की? दास या इसी को गुलाम वंश के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ दास दिया है क्वेश्चन में, तो दास और गुलाम वंश एक ही नाम है। तो भारत में दास राजवंश की स्थापना किसने की थी? तो इसका आंसर होगा बी, कुतुबुद्दीन, यानी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। क्वेश्चन नंबर 2 है, मोहम्मद गोरी की मृत्यु के पश्चात कुतुबुद्दीन ऐबक ने भारतीय प्रांतों पर शासन किया एवं एक राजवंश की स्थापना की जिसका नाम था, तो इसका नाम था गुलाम वंश। देखिए यहाँ पर गुलाम वंश के नाम से दिया है। क्वेश्चन नंबर 3 है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने किस स्थान से शासन का संचालन किया? किस स्थान से शासन का संचालन किया? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, लाहौर से। क्वेश्चन नंबर 4 है, देखिए दो बार रिपीट हो गया 3 नंबर, तो इसका आंसर लाहौर होगा। क्वेश्चन नंबर 4 है, भारत में गुलाम वंश की नींव किसने डाली? भारत में गुलाम वंश की नींव किसने डाली? तो ये डाली थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। क्वेश्चन नंबर 5 है, कुतुबुद्दीन ऐबक को दास्ता से मुक्ति कब प्राप्त हुई? तो दास्ता से मुक्ति प्राप्त हुई थी 1208 से 1209 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 6 है, सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी। सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी, कहाँ राजधानी थी? तो इसका आंसर होगा ए, लाहौर में। क्वेश्चन नंबर 7 है, निम्नांकित में से कौन सा शासक लाख बख्श के नाम से जाना जाता था? लाख बख्श, इसका अर्थ होता है लाखों का दान देने वाला। ये था कुतुबुद्दीन ऐबक। क्वेश्चन नंबर 8 है, निम्नांकित में से कौन सा शासक लाख बख्श के नाम से जाना जाता है? तो इसका भी आंसर हो जाएगा ये कुतुबुद्दीन ऐबक।
क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से किसने अपनी दानशीलता के लिए लाख बख्श की पदवी प्राप्त की थी? तो इसका भी आंसर हो जाएगा B, Qutubuddin Aibak. Question number नौ है, अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा बनवाया था। अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा बनवाया था, किसने बनवाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, कुतुबुद्दीन ऐबक। क्वेश्चन नंबर दस है, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने कराया? कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका आंसर होगा सी, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया? तो इसका आंसर हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। क्वेश्चन नंबर बारह है, मृत्यु के उपरांत कुतुबुद्दीन ऐबक को दफनाया गया था। कहाँ पर दफनाया गया था? इसको दफनाया गया था लाहौर में। क्वेश्चन नंबर तेरह है, दास राजाओं में सबसे महान किसे माना जाता है? दास राजाओं में सबसे महान, तो सबसे महान था शमसुद्दीन इल्तुतमिश। क्वेश्चन नंबर चौदह है, दिल्ली सल्तनत का पहला संप्रभु या प्रभु संपन्न शासक था, तो वो था इल्तुतमिश। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, खलीफा का मान्यता पत्र प्राप्त करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? तो दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? तो इसका आंसर होगा बी, इल्तुतमिश। क्वेश्चन नंबर सोलह है, इल्तुतमिश के विषय में कथन दिया गया है, इसमें से कौन सा सही है और नीचे कूट दिया गया है, उसकी सहायता से आंसर चुनना है। तो चलिए देखिए, इसमें पहला दिया है, इल्तुतमिश ने अपने प्रभुत्व की मान्यता खलीफा से प्राप्त की थी, ये तो सही है। दूसरा है, इल्तुतमिश ने बंगाल के सुल्तान गयासुद्दीन को हराकर लखनौती पर अधिकार किया था, ये भी सही है। यानी इसका आंसर हो जाएगा सी, ए और आर दोनों सही है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम सुल्तान की पदवी धारण की थी? तो सबसे पहले सुल्तान की पदवी धारण की थी इल्तुतमिश ने। क्वेश्चन नंबर अठारह है, दिल्ली सल्तनत का प्रथम वैधानिक सुल्तान कौन था? दिल्ली सल्तनत का प्रथम वैधानिक सुल्तान कौन था? इसका आंसर हो जाएगा we, Iltutmish. Question number उन्नीस है, निम्नलिखित में से किसने कहा है कि भारत में मुस्लिम संप्रभुता का इतिहास वास्तव में इल्तुतमिश के शासनकाल से ही प्रारंभ होता है? तो ये कहा था राम प्रसाद त्रिपाठी ने। क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्नलिखित में से किसने दिल्ली को सल्तनत की राजधानी के रूप में स्थापित की थी? तो ये स्थापित की थी इल्तुतमिश ने। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, निम्नलिखित में से कौन रात्रि में अपना अधिकतर समय प्रार्थना एवं चिंतन में व्यतीत करता था? तो वो था इल्तुतमिश। क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्नलिखित में से कौन हजार मर्दह कहलाता था? हजार मर्दह कौन कहलाता था?
इसका आंसर हो जाएगा ए कबीर खां। क्वेश्चन नंबर तेईस है, इल्तुतमिश द्वारा सत्ता ग्रहण करने का क्या आधार था? सत्ता ग्रहण करने का क्या आधार था? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, दिल्ली के तुर्क अमीरों व सैन्य अधिकारियों ने उसका चयन किया था। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, दिल्ली सल्तनत में इक्ता प्रथा प्रारंभ करने का श्रेय किस सुल्तान को जाता है? तो ये जाता है इल्तुतमिश को। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, दिल्ली सल्तनत को किस शासक ने इक्ता प्रथा की शुरुआत की? इसका भी आंसर हो जाएगा सी, इल्तुतमिश। यानी आंसर वही होगा, लेकिन क्वेश्चन पूछने का इसमें जो तरीका है अलग अलग दिया है, इसलिए क्वेश्चन को हम एडिटिंग किए हैं इसमें। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, इक्ता व्यवस्था का प्रचलन किसने किया? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, इल्तुतमिश। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, अक्ता वह भूमि होती थी जिसका आय पर, जिसका आय पर, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, सैन्य प्रशासन का नियंत्रण था। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, सुल्तान इल्तुतमिश के शासनकाल में न्याय चाहने वाले व्यक्ति को पहननी पड़ती थी, ये पहननी पड़ती थी लाल पोशाक। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, मंगोलों का आक्रमण सर्वप्रथम किस सुल्तान के समय हुआ था? तो मंगोलों का आक्रमण हुआ था इल्तुतमिश के समय। क्वेश्चन नंबर तीस है, अपने विख्यात नेता चंगेज खां के नेतृत्व में मंगोल प्रथम बार सन, यानी किस सन में, सिंधु नदी के किनारे संगठित हुए थे। तो ये संगठित हुए थे 1221 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, दिल्ली का कौन सुल्तान मंगोल चंगेज खां का समकालीन था? तो वह सुल्तान था इल्तुतमिश। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, निम्नलिखित में से किसका पीछा करते हुए चंगेज खां सिंध नदी के तट पर पहुंच गया था? तो ये पहुंचा था जलालुद्दीन मांगबरनी का, यानी बी सही होगा इसमें आंसर। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, शाह तुर्कान थी, शाह तुर्कान कौन थी? तो ये थी रुकनुद्दीन फिरोज की माता। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, रजिया के विरोधी अमीर गुट का नेतृत्व कौन कर रहा था? तो अमीर गुट का विरोध कौन कर रहा था? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, निजाम मुल्क जुनैदी। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, तबकात नासरी किसने लिखी थी? तबकात नासरी किसने लिखी थी? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, मीनहाल उस सिराज ने। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, दिल्ली सल्तनत की गद्दी पर बैठने वाली पहली मुस्लिम महिला शासक थी। तो पहली मुस्लिम महिला शासक थी, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, रजिया।
क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, निम्नलिखित में से कौन मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासक थी? तो प्रथम महिला शासक कौन थी? तो इसका आंसर हो जाएगा C, Razia Sultan. Question number उनतालीस है, अमीर हाजिब के पद पर रजिया ने किसे नियुक्त किया था? तो ये नियुक्त किया था इख्तियारुद्दीन एतगीन को। क्वेश्चन नंबर चालीस है, सुन्नी और शियाओं के मध्य सबसे अधिक सांप्रदायिक विवाद किसके काल में हुए? तो ये हुए थे रजिया के काल में। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, रजिया को उत्तराधिकारी बनने, बनाने वाली शाही विज्ञप्ति रचना इल्तुतमिश के लिए किसने भेजी थी? तो ये भेजी थी मिनहाज उस सिराज ने। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, निम्न में से कौन एक महिला मध्यकालीन युग में शासिका नहीं रही? महिला मध्यकालीन युग में शासिका नहीं रही, इसका आंसर हो जाएगा D, Roshan Ara. Question number तिरालीस है, तुर्कान चहलगानी का संबंध किस तुर्की शासक से था? तो ये था इल्तुतमिश से। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, निम्न में से किस सुल्तान ने तुर्कान चिहलगानी का दमन किया था? तुर्कान चिहलगानी ये चालीस सरदारों का एक गुट था और इसका प्रारंभ इल्तुतमिश ने किया था, लेकिन इसमें पूछा किसने उसका दमन किया था, तो दमन में आ जाएगा आंसर बलबन। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, बारह सौ अंठावन ईस्वी में किस मंगोल नेता ने खिलाफत को नष्ट करते हुए खलीफा की हत्या कर दी थी? तो वो था हलाकू। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, चांदी का टका और तांबे का जीतल प्रारंभ किया था, तो ये प्रारंभ किया था इल्तुतमिश द्वारा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, टका तथा जीतल सिक्के किसने प्रारंभ किए? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, इल्तुतमिश। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, गुलाम वंश के किस सुल्तान ने शुद्ध अरबी सिक्कों को चलाया था? शुद्ध अरबी, तो इसका भी आंसर हो जाएगा ए, इल्तुतमिश। क्वेश्चन नंबर उनचास है, बलबन का जन्म तुर्कों के किस संप्रदाय में हुआ था? तो तुर्कों किस संप्रदाय में हुआ था? तो इसका आंसर होगा ए, इलबरी। क्वेश्चन नंबर पचास है, ईरानी त्यौहार नौरोज का प्रचलन किसने प्रारंभ किया? तो ये प्रारंभ किया था बलबन ने। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, जिल्लाह जो राज अधिकार संबंधी अवधारणा है किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है बलबन से। क्वेश्चन नंबर बावन है, निम्न सुल्तानों में से कौन स्वयं को नायब खुदाई कहता था? तो ये कहता था बलबन। आंसर हो जाएगा बी, बलबन।
क्वेश्चन नंबर तिरपन है, वह मामलुक सुल्तान जो राजत्व के दैवी सिद्धांत का पक्षधर था, कौन था? इसका आंसर हो जाएगा ए बलबन। क्वेश्चन नंबर चौवन है, बलबन प्रसिद्ध था अपने, तो इसका आंसर हो जाएगा ए रक्त और लौह नीति के लिए। क्वेश्चन नंबर पचपन है और अंतिम क्वेश्चन है, दिल्ली के किस सुल्तान के विषय में कहा गया है कि उसने रक्त और लौह की नीति अपनाई थी? तो इसका भी आंसर हो जाएगा बी बलबन। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।